नमस्कार दोस्तों, आज है tata ipl 2023 की जो मैच है Punjab king versus Kolkata knight riders के बीच की, उसकी 10 ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ और वो भी सीधे प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा देर नहीं करते, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। जैसे कि मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर क्लिक कर लेते हैं और अगर टीम नहीं बनाई तो आपको नीचे क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है, लेकिन मैं ऑलरेडी 10 टीम यहाँ पर बना के रख चुका हूँ माई टीम पर। वहीं पे चलते हैं सीधे, ज़्यादा देर नहीं करते और टीमें देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले भानुका राजपक्षे रहेंगे कीपिंग में। अगर बात करें बैटिंग की तो धवन है, शिखर धवन, नीतीश राणा, ऑफकोर्स वेंकटेश अय्यर, ये तीन बल्लेबाज रहेंगे। ऑलराउंडर्स में Shakib ul Hasan, Sunil Narine, Andre Russell, Livingstone, Sam Curran, Kagiso Rabada और अर्शदीप सिंह गेंदबाजी में रहेंगे। कप्तान रहेंगे यहाँ पर आंद्रे रसेल और वाइस कैप्टन रहेंगे लिविंगस्टोन। चलिए दोस्तों, इस टीम को क्लोज करते हैं। ये टीम ग्रैंड लीग के लिए रहेगी। इसके बाद दूसरी टीम हमें देखनी होगी। दूसरी टीम की बात करें तो यहाँ पर गुरबाज को मैं यहाँ पर लूँगा, थोड़ा रिस्की पिक ज़रूर है लेकिन एक आध टीम में ज़रूर ले सकते हैं। उसके बाद शिखर धवन रहेंगे, नीतीश राणा रहेंगे, वेंकटेश अय्यर, तीन ही बल्लेबाज रहेंगे। यहाँ पर ऋषि धवन को मैं इस टीम में लूँगा, सुनील नरीन को भी लूँगा, Andre Russell, Livingstone, Sam Curran और गेंदबाजी में मेरे पास टीम साउथी रहेंगे, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, अर्शदीप सिंह रहेंगे, इस तरह से रहेंगे। और अब बात करते हैं कप्तान की, ऑफकोर्स शिखर धवन को बनाऊंगा, नीतीश राणा को वाइस कैप्टन बनाऊंगा, दोनों बेस्ट है दोस्तों। और इस टीम को मैं, मैं आपको ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सजेस्ट करूंगा। चलिए दोस्तों, इस टीम को क्लोज करते हैं और तीसरी टीम दिखा देता हूँ किस तरह से बनाई है। तीसरी टीम की अगर बात करूँ तो यहाँ पर मैं जतिन शर्मा और गुरबाज दोनों को लूँगा। दोनों थोड़े रिस्की पिक है लेकिन दोस्तों दोनों रिस्की पिक है लेकिन फ़ायदे में साबित हो सकते हैं। शिखर धवन, नीतीश राणा और वेंकटेश अय्यर तीन ही बल्लेबाज है। Sunil Narine, Andre Russell, Livingstone, Sam Curran चार ऑलराउंडर है। टीम साउथी और अर्शदीप सिंह दो गेंदबाज है। बात करते हैं कैप्टन की तो यहाँ पर सैम कुरन को कैप्टन और सुनील नरीन को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों के दोनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है, बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी अच्छी कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों को आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन सिलेक्ट करना है और अगर आप उल्टा करना चाहें तो भी कर सकते हैं, नरीन को कैप्टन और सैम कुरन को वाइस कैप्टन, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँगा। चलिए दोस्तों, टीम तीन भी हो गई है, अब टीम चार पर चलते हैं। टीम चार की बात करूँ तो यहाँ पर जतिन शर्मा को ले रहा हूँ, लेकिन इसके बाद शिखर धवन, नीतीश राणा और वेंकटेश अय्यर के साथ जा रहा हूँ। ऑलराउंडर में Sunil Narine, Andre Russell, Livingstone, Sam Curran. अब बात करते हैं गेंदबाजी में एक ऑप्शन एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पर ले लिया है टीम साउथी के साथ साथ शार्दुल ठाकुर को ले रहा हूँ, अर्शदीप सिंह को भी यहाँ पर मैं ज़रूर इस टीम में शामिल करूँगा।
कप्तान की बात करें तो नीतीश राणा कोलकाता के कप्तान है और मैं भी इनको यहाँ पर कप्तान बनाऊंगा। और के साथ साथ अर्शदीप सिंह को शुरुआती झटके देने में माहिर है दोस्तों, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाऊंगा। उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से रखूंगा। मतलब यहाँ पर नीतीश राणा को कप्तान और अर्शदीप सिंह को वाइस कैप्टन मैं बना रहा हूँ। तो कुल मिला के ये भी टीम अच्छी खासी है, इसे भी आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं और ये आपको अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर करा के दे सकती है। चलिए दोस्तों टीम फोर हो चुके हैं, अब चलते हैं टीम फाइव पर। टीम फाइव किस तरह से बनाई है मैंने, देख सकते हैं यहाँ पर ऑफकोर्स भानुका राजपक्षे को लिटिल दास, लिटिल दास को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले आता, लेकिन इनको भी लेना ज़रूरी है दोस्तों, ज़रूर काफ़ी बढ़िया फ़ायदा करा के दे सकते हैं। शिखर धवन, नीतीश राणा और वेंकटेश अय्यर, रिंकू सिंह को भी मैं यहाँ पर लूँगा और शाहरुख खान को भी कैसे भूल सकते हैं दोस्तों, इनको भी लेना काफ़ी फ़ायदे में रह सकता है। बात करते हैं ऑलराउंडर्स की, तो शाकिबुल, आंद्रे रसेल और लिविंगस्टोन तीन ही लूँगा और राहुल चहर को हम गेंदबाजी में नहीं ले पाए अभी तक, तो इनको ज़रूर गेंदबाजी में ले लूँगा। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों और आपको ज़रूर इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज ज़रूर करना चाहिए। वेंकटेश अय्यर को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, हो सकता है ये ओपनिंग के लिए आए और अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, आप सबको पता है, और गेंदबाजी भी कर लेते हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन। और भानुका राजपक्षे अच्छे प्लेयर है, हालांकि इतने खास फॉर्म में नहीं, लेकिन एक तुक्का है दोस्तों, एक आप ज़रूर इन पर वाइस कैप्टन का दाव लगा दीजिएगा। अच्छा करेंगे तो आपको ग्रैंड लीग जीत पक्की है दोस्तों, और नहीं भी करेंगे तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस ज़रूर, मतलब आपकी टीम, ये टीम भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस ज़रूर करेंगे और कुछ ना कुछ अच्छा खासा जीत दिला देगी आपको। चलिए दोस्तों पांचवी टीम का भी बात हो चुकी है, अभी चलते छठी टीम। छठी टीम किस तरह से बनाई है। अब छठी टीम की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ भानुका राजपक्षे को एज अ विकेट कीपर ले रहा हूँ। उसके बाद शिखर धवन, नीतीश राणा और वेंकटेश अय्यर करीब करीब हर टीम में रहेंगे। शाकिब उल हसन को ले रहा हूँ, आंद्रे रसेल को ले रहा हूँ, लिविंगस्टोन को ले रहा हूँ एज अ ऑलराउंडर। गेंदबाजी में मैंने उमेश यादव को अभी तक नहीं लिया था, कगिसो रबाडा को भी नहीं लिया था, यहाँ पर दोनों को ले रहा हूँ, शार्दुल ठाकुर और अर्शदीप सिंह, चारों की चारों बेस्ट गेंदबाज है दोस्तों। इनको साथ में लेना मतलब आपको ज़रूर जीत मिल सकती है, तो इसीलिए मैंने इन चारों को साथ में लिया है। शाकिबुल काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। कैप्टन बना रहा हूँ, कगिसो रबाडा को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है और विकेटें मिलती है इनको, तो इसीलिए इनको भी कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो इस तरह से थी छठी टीम और इस टीम को भी आपको आपको ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए ज़रूर यूज़ करना है दोस्तों। इसके बाद चलते हैं सातवीं टीम पर। सातवीं टीम की अगर बात करूँ तो यहाँ पर मैं लिट्टल दास और भानुका राजपक्षा को फिर से ले रहा हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं। उसके अलावा अगर देख सकते हैं तो शिखर धवन को भी ले रहा हूँ, नीतीश राणा को, वेंकटेश अय्यर को, शाहरुख खान को, चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। ऋषि धवन, उसके बाद आंद्रे रसेल, एस राजा, लिविंगस्टोन, इस तरह से चार ऑलराउंडर को ले रहा हूँ। सिकंदर रजा है ये जिम्बाब्वे के काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर है, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, तो इसीलिए इनको भी ले रहा हूँ। और फर्ग्यूसन को अभी तक नहीं ले पाया था, इनको ज़रूर ले लूँगा। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी ज़बरदस्त रहने वाली। लिटिल दास ये अभी अभी फिफ्टी लगा के आए, तो, मेरे ख्याल से अठारह गेंदों में फिफ्टी लगा कर आए हैं, तो इनको भी कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा दोस्तों। और शाहरुख खान को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा क्योंकि इनको चांस ज़रूर मिलने वाला है दोस्तों, और चांस ही नहीं इनको बैटिंग भी ज़रूर आ सकती है, तो इसीलिए इन पर मैं एज अ वाइस कैप्टन दाव लगाने जा रहा हूँ। तो ये भी टीम काफ़ी ज़बरदस्त है, ऑफकोर्स आप इसे भी ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं और आठवीं टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। आठवीं टीम की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पर तीन कीपर के साथ जा रहा हूँ, भानुका राजपक्षे, लिटिल दास, गुरबाज, क्योंकि तीनों ज़बरदस्त बैट्समैन है दोस्तों और तीनों हिटिंग पावर काफ़ी अच्छी है, तो साथ में लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है दोस्तों। यहाँ पर शिखर धवन को ले रहा हूँ, नीतीश राणा को ले रहा हूँ, शाहरुख खान को ले रहा हूँ, वेंकटेश अय्यर को मैंने यहाँ पर ड्रॉप कर दिया। ऑलराउंडर में Sunil Narine, Andre Russell, Livingstone और सैम कुरन रहने वाले हैं। और गेंदबाजी में शार्दुल ठाकुर रहेंगे, गेंदबाजी में है लेकिन ये ऑलराउंडर का काम कर सकते हैं दोस्तों, बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, गेंदबाजी भी अच्छी कर लेते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैं देख सकते हैं भानुका राजपक्षे को कैप्टन और शार्दुल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं दोस्तों, शार्दुल को कैप्टन और भानुका को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है भानुका राजपक्षे कैप्टन अच्छे रहेंगे, इसीलिए इस टीम को भी ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी बड़ी लीग और ग्रैंड लीग के लिए यूज कीजिएगा दोस्तों, आपको ज़रूर सफलता मिल सकती है। ये आठवीं टीम थी दोस्तों और ये भी अब हो चुकी है, तो नौवीं टीम पर चलते हैं और देख लेते हैं नौवीं टीम किस तरह से है। नौवीं टीम की बात करूं तो लिटिल दास को अकेले को मैं इस टीम में ले रहा हूं एज विकेट कीपर। उसके बाद शिखर धवन, नीतीश राणा, रिंकू सिंह को कैसे मिल सकते हैं, इनको भी मैं ज़रूर ले लूँगा। शाहरुख खान को भी इस टीम में ज़रूर ले लूँगा एज अ बैट्समैन। यहाँ पर अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो शाकिब उल हसन है, सुनील नरीन है, आंद्रे रसेल है, लिविंगस्टोन है, सैम कुरन है। लॉकी फर्ग्यूसन को भी मैं अपने इस टीम में शामिल करना चाहता हूँ क्योंकि ये भी ज़बरदस्त गेंदबाज है। लिविंगस्टोन को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ और फर्ग्यूसन को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों ज़बरदस्त है। लिविंगस्टोन अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं और विकेटें भी निकाल सकते हैं, तो इसलिए कैप्टन और फर्ग्यूसन काफ़ी ज़बरदस्त फास्टर गेंदबाजी, काफ़ी फास्टेस्ट गेंदबाजी कर सकते हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि ये भी विकेटें निकाल सकते हैं, काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाज है न्यूजीलैंड के लिए। चलिए दोस्तों इस टीम को भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग और बड़ी बड़ी लीगों के लिए ही यूज करना है। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं और दसवीं और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई। यहाँ पर ऑफकोर्स फिर से लिटिल दास को लिया है, बल्लेबाजी में शिखर धवन है मेरे पास, इसके बाद नीतीश राणा है मेरे पास, वेंकटेश अय्यर फिर से ले ले रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात है छः ऑलराउंडर के साथ मैं इस टीम में जाने वाला हूँ। शाकिब उल हसन है मेरे पास, सुनील नरीन है, आंद्रे रसेल है, इसके बाद सिकंदर रजा है, लिविंगस्टोन है, सैम कुरन है और गेंदबाजी में सिर्फ अर्शदीप है।
दोस्तों अगर आपके पास छः ऑलराउंडर है तो आपके पास गेंदबाजी में एक भी काफ़ी हो जाता है दोस्तों, एक गेंदबाज भी। अगर बात करें तो सुनील नरीन को कप्तान अभी तक नहीं बना पाया था तो कप्तान बना रहा हूँ। सिकंदर रजा अगर खेलते हैं तो इनको वाइस कैप्टन बना लीजिएगा, काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छा करते नज़र आ सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इस तरह से बना रहा हूँ। इस टीम को भी ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ करना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, तो इसीलिए ये इस टीमें इस तरह से मैंने बनाई है। तो कुल मिला के ज़बरदस्त टीमें बनी है दोस्तों सभी की सभी। ऑफकोर्स आपको यहाँ, अ, मतलब किस तरह से यूज़ करनी है, किस तरह से नहीं करनी है, आप देख लीजिएगा। अ, ज़रूर आप सभी टीमें देख सकते हैं और आप अच्छे, अ, सभी टीमें अच्छी बनी है। तो I hope आपको टीमें ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तभी अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।